Hello everyone, welcome to my channel competition tips by L Kumar. आज हम कर रहे हैं williamshakespeare की इम्पोर्टेंट की फैक्ट्स। ये की फैक्ट्स काफ़ी इम्पोर्टेंट हैं। इसमें कोटेशन है जो किसी राइटर ने shakespeare के लिए लिखी है, या shakespeare के वर्क्स में जो फेमस लाइन है वो इसमें इंक्लूड की गई हैं, और ये आपकी हेल्प करेगी आपके एग्ज़ाम को क्रैक करने में और आपके स्कोर को इंक्रीज़ करने में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कोट या इम्पोर्टेंट की फैक्ट में फर्स्ट नंबर है, I love the man and do honor his memory on the side idolatry as much as many. He was indeed honest and of an open and free nature who said. ये किसने कहा था? बेन जॉनसन ने कहा था। ये फेमस लाइन है और ये shakespeare के लिए कही गई थी। Fact, important fact 2, Globe और Blackfriars are the name of theatre which are associated with. ये किससे एसोसिएटेड है? shakespeare थे। ग्लोब थिएटर तो उनका सिंपल सा सीधा था ही जो पूछा जाता है, लेकिन ब्लैक फ्रायर्स भी उनका ही एक थिएटर्स था जिनमें उनके शेयर्स थे और वो उनसे जुड़े हुए थे। तो ये दो थिएटर्स का नाम याद रख लीजिएगा आप, ये पूछे जाते रहे हैं और फिर दोबारा रिपीट होने के पूरे चांसेस हैं। इंपॉर्टेंट फैक्ट में थर्ड है, Shakespeare probably work with someone in two last part of Henry six and Richard third, who is he. इसमें मतलब जो अपने लास्ट पार्ट ये हेनरी फोर्थ का और रिचर्ड थर्ड का किसके साथ वो मिलकर काम करे थे, वो मार्लो था, क्रिस्टोफर मार्लो। और क्रिस्टोफर मार्लो काफ़ी इंपॉर्टेंट शख्सियत रही हैं, यूनिवर्सिटी विट्स में भी उनका नाम है। और दूसरे कहा जाता है कि एक कोट भी है कि अगर वो नहीं होते तो shakespeare भी नहीं होता। और वो कौन थे? वो क्रिस्टोफर मार्लो। क्रिस्टोफर मार्लो का जो वर्क था उनका, उसका जो काफ़ी इफेक्ट shakespeare पर था, और shakespeare ने उनकी जो स्टाइल है वो कैप्चर करी, उसको इम्प्लीमेंट करा और उसमें चेंजेस करके वो काफ़ी फेमस हो गए। तो क्रिस्टोफर मार्लो का उनकी ज़िंदगी में काफ़ी अहमियत रोल प्ले करती है, वर्क से भी और एज ए पर्सनस भी। तो ये था क्रिस्टोफर मार्लो। अब फोर फैक्ट है, it is said that Henry eight is a work of Fletcher's. तो ये shakespeare का एक और वर्क था फ्लेचर्स, जैसे कि क्रिस्टोफर मार्लो के साथ ऐसे फ्लेचर्स के साथ हेनरी एट उन्होंने किया था। तो फ्लेचर के साथ कौन सा वर्क था? Henry eight. Next fact 5, question fact number 5, the queen command Shakespeare to show Falstaff in love, then Shakespeare wrote a play which one. यानी कि क्वीन ने एक उनका एक फेमस Drama देखा था, उसके बाद shakespeare को ने कहा था कि मैं चाहती हूँ कि ये जो फैलस्टफ है उससे उसे तुम एज ए करेक्टर्स में प्यार में दिखाओ, उसके ऊपर एक पूरा प्ले लिखो। तो shakespeare ने क्वीन एलिजाबेथ के कमांड को मानते हुए मैरी वाइफ्स ऑफ विंडसर लिखा था। और ये, ये जो है फैलस्टफ एक काफ़ी मोटा आदमी है, एक मोटा एक कॉमेडी टाइप का करेक्टर है। और जो मैरी वाइफ्स विंडसर्स में क्या करता है, वो कहता है कि ये लेडीज़ भी मुझे पसंद करती है, और कैसे वो लेडीज़ उस अपने पतियों को बुलाकर उसका कैसा मजाक उड़ाती हैं, तो ये पूरी है। लेकिन क्वीन, ये पूछा जाता है कि फेलस्टफ को as a characters Merry Wife Windsor लिखने के लिए किसने कहा था shakespeare को, तो वो क्वीन एलिजाबेथ थी। Fact number 6, shakespeare contemporary was. Shakespeare जो कॉन्टेम्प्रेरी थे किसके थे, वो बेन जॉनसन के कॉन्टेम्प्रेरी थे shakespeare. Who wrote 4 books, किसने लिखी थी ये 4 books? The Wheel of Fire, the Imperial Theme और the Shakespeare Tempest and the Crown of Life on Shakespeare Criticism. तो ये विंसन, अ, नाइट की थी, उन्होंने 4 बुक लिखी क्रिटिसिज्म में shakespeare की, कौन सी? The Wheel of Fire, the Imperial Theme and the Shakespeare Tempest and the Crown of Life on Shakespeare Criticism. Fact number 8, others abide our questions, thou art free, about whom did Matthew and Roll write? ये मैथ्यू एंड रोल्स की लाइन है, ये किसके लिए लिखी गई ये पूछा जाता है, तो ये shakespeare के लिए लिखी गई है। Others abide our questions, thou art free. Next facts, fact number 9, Helen check but not her heart, Cleopatra majesty, Atalanta better part, said Luceria modesty. Who is refer here? ये किसने कहा? ये रोजालिन ने एज यू लाइक इट में कहा था। और ये, अ, फेमस लाइनें हैं जब वो, अ, अब, अ, मतलब लड़के के बेस में होती है तब ये लाइनें कही थी उसने ओरलैंडो से। ये, अ, Rosalind as you like it, अ, उनका फेमस एक जो पेस्ट्रोल प्ले है जो जंगल में ही है पूरा, उस पे है। अब 10 फैक्ट है, Dinah lips is not more smooth and rubious, the small pipe is as the maiden organ shrill and sound, whose personality is being refer here. ये किसकी है? ये, ये है वियोला इन ट्वेल्थ नाइट। ये वियोला की ट्वेल्थ नाइट की ये लाइनें हैं जिसमें वो डायना लिप्स ऐसी ये बोलती है कि Dinah lips is not more smooth and rubious, the small pipe is as the maiden organ shrill and sound. Twelfth night में वियोला ने बोले हैं। ये भी उसी की है। I will do my best. 11th fact में क्या कहता है? I will do my best to woo your lady. Who is the speaker? इस लाइन को कहने वाली कौन है? तो ये, अ, वियोला है in the disguise of Cassio, यानी कि डिस्गाइज इन कैसेरियो को ये वियोला ने कैसेरियो को डिस्गाइज करते हुए कहा था। I will do my best to woo your lady. Fact number 12, look to her Moor if thou has eyes to see, she has deceived her father and may thee, who say this and to whom. ये किसने किसको कहा था कि look to her Moor if, if thou has eyes to see, she has deceived her fathers and may thee, who say this and to whom. ये है बाराबेंटियो टू ओथेलो ने, बाराबेंटियो ने ओथेलो को ये लाइनें कही थी।
एक और फैक्ट, फैक्ट नंबर 13, one that love not wisely but too well, who is speakers? ये ओथेलो है उसके स्पीकर की, one that love not wisely but too well, Othello की लाइन है ये, ओथेलो ने बोली थी। और फैक्ट नंबर 14, if after every tempest came such calm, may the wind blow till they have wakened earth, there to these line appear. ये भी ओथेलो की लाइन है कि if after every tempest came such calms, may the wind blow till they have woken earth. Othello की फेमस लाइन है। और आज का last fact, which is the phrase full of boisterous fun and laughter, तो ये किस में है? ये है लव लेबर लॉस्ट में, यानी कि phrase full of boisterous fun and laughter किस में है, जो अलग तरीके का पूरा गोलमाल हो जाता है, तो किसमें, लव लेबर लॉस्ट। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट एग्जाम फैक्ट्स जो आपकी हेल्प करेंगे एग्जाम को क्रैक करने में। तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अभी नाइस डे।